मेरा आज अंग्रेजी पढ़ने का मन नहीं है दादी अपनी पोती पर मुस्कर आई वह थोड़ी ताजा हवा खाने के लिए बाहर गया मैं निकम्मा हुँ वह अपने कम्रे में रो रही थी माने मेरे उनका मजा गुडाने के लिए डाट लगाई मॉम स्कोल्डेड मी फार मेकिंग फन आप देम शक की कोई गुझाईश नहीं रही है उसने अपने दब्तर के पैसो को गबन किया मैं अपना कर जल से जल चुका दूगा काम कल तक कंपलेट होना होगा उसके नसीब में उससे फिर से मिलना नहीं लिका हुआ था दिन ढल रहा है तुम्हें घर जाना चाहिए कल तीन आदमी जेल से भाग गए मैं मुसिबत के समय में हमेशा उस पर भरोसा करती हूँ डब्बा इतना भारी था कि मैं उसे हिला नहीं सका वह वहां अकेले जानी लाइक बहादूर है वह चार जून उनिससा सवर्यात्तर को पैदा हुआ था उसने पिछले महिने टॉम से शादी करी थी मैं कभी वापस नहीं आऊंगा चादरे गिली लगती है मैं पुराने मंदिरों को देखने जाने का शवकीन हूँ उस लड़की को खत्रे के बारे में पता था इस दुरगटना के लिए कौन जिम्मेदार है उसने अपने दुख को अपनी मुस्कराहट के पीछे चिपा लिया मुझसे आपको यह संदिर देने के लिए बताया गया था धुम्रपान आपको हानी पहुचाएगा तुम्हारा दोस कितने बजे घर वापस गया था आपको गाओ में रहना पसंद है क्या मैं फैसला कर चुका हूँ हमारी कक्षा में पचास लड़के है यह जुते उसके है गोली बारी लगवक दोपर के बारा बजे शुरू भी तुम मेरे लिए एक बिटल्स का गाना गा सकते हो क्या जब मैं छोटा था मैं हमेश्या जल्दी सोकर उठा करता था वहां अपने प्रयोगों में कबुतरों का उपयोग करता था बेतर होगा कि इस बात को अंदेका किया जाए यहां साइकल तुमारे लिए बहुत छोटी है तुम लंडन से कब वापस आए? वें डिडियू गेट बैक प्रॉम लंडन? मुझे यहां बताओ कि टॉम ऐसा कर क्यों रहा है I want to know why Tom is doing this हर आदमी को खाना बनाना सीखना चाहिए Every man should learn how to cook कितने सैंडविच बचे है? How many sandwiches are there left? वहाँ खबर सुनकर हैरान रहा गई She was very surprised at the news She was very surprised at the news उन्हें अपने अकलमन बेटे पर नाज है They are proud of their clever son मेरे लिए एक और गरम तोलिया ला सकते है क्या? Could you bring me another hot towel? Could you bring me another hot towel? आप कोई दिलचप्स किताब पढ़ रहे है क्या? Are you reading an interesting book? Are you reading an interesting book? मैं Oxford विश्व विद्दलाय में विद्यारती हूँ I am a student at Oxford University I am a student at Oxford University बहाँ तो ऐसे बात करती है जैसे उसे सब कुछ पता हो She talks as if she knew everything She talks as if she knew everything तुम कॉलेज जाकर क्या करोगे? What are you going to do in college? हम इस विशय पर सहामत है We are in agreement on this subject उसने भटापट चिट्टी का जवाब दिया He lost no time answering the letter He lost no time answering the letter So friends, एथे, daily English sentences Thank you